किसी हिट फिल्म का सीक्वल बनाना आसान नहीं होता और सीक्वल अगर ऐसी फिल्म का हो जिसने फिल्म जगत के इतिहास में सबसे ज़्यादा कमाई की हो तो फिर तो समझा जा सकता है कि चैलेंज कितना बड़ा होगा। अड़सठ साल के हो चुके प्रोड्यूसर डायरेक्टर James Cameron की नई film Avatar the way of water देखने के बाद समझ आता है कि इंसान जो सोचता है वह हासिल भी कर सकता है। ये फिल्म ना सिर्फ इंसानी कल्पनाओं की उड़ान है, वर्ल्ड सिनेमा का एक नया अध्याय, एक नया मोड़, एक नया एग्जाम्पल भी है। फिल्म इतनी अद्भुत, अलौकिक, अकल्पनीय और अविश्वसनीय है कि बाकी किसी चीज़ पर व्यूअर्स का ध्यान ही नहीं जाता। Avatar the way of water देखते समय यूं लगता है कि हम हिंदी सिनेमा का हॉलीवुड अवतार देख रहे हैं, जिसकी कहानी फैमिली वैल्यूज और ह्यूमन रिलेशंस के चारों तरफ घूमती है। कहानी उसी पेंडोरा की है जहां धरती के इंसानों को पहले एक बेशकीमती मिनरल की तलाश थी, लेकिन अब कहानी दस साल आगे जा चुकी है। धरती इंसानों के रहने लायक नहीं बची है और तलाश है एक ऐसे ग्रह की जहां इंसानों की बस्तियां बसाई जा सके। पूरी तरह से नावी बन चुके जेक सली और उसकी नावी प्रेमिका नेतीरा का परिवार बढ़ रहा है। दो बेटे हैं, एक बेटी है और एक गोद ली हुई बेटी है। साथ में एक ह्यूमन चाइल्ड भी है जिससे इंसानों से ज़्यादा नावी समुदाय के बीच रहना अच्छा लगता है। स्काई पीपल यानी धरती के इंसान एक बार फिर खतरा बनकर उन पर मंडरा रहे हैं। परिवार की रक्षा की खातिर जैक अपने परिवार के साथ पेंडोरा को छोड़कर दूसरे कबीले मेटकाइना पर रहने चला जाता है। वहाँ के राजा तोनोवारी और उनकी पत्नी कबीले की मुखिया है। वहाँ के लोग समुद्र के अंदर उतनी ही आसानी से रहते हैं जितनी आसानी से जैक का परिवार घने जंगल में। वे वहाँ के रहने के तौर तरीके सीखने लगते हैं। शुरुआत में सली और टोनावरी के बच्चों में झड़प होती है, मगर टोनावरी की बेटी हमेशा ही सली के बच्चों के प्रति सहयोगी रवैया अपनाकर उन्हें नए माहौल में ढालने में मदद करती है। धरती के लोग जिन्हें पेंडोरा वासी स्काई पीपल के नाम से बुलाते हैं, ने मृत कर्नल माइल्स की स्मृतियां और डीएनए से बनाए गए कर्नल क्वारीज के अवतार को सली से प्रतिशोध लेने की मिशन पर लगा दिया है। किसी तरह वह सली के बच्चों पर हमला करके स्पाइडर को बंधक बना ले जाता है। अब सली के कारण टोनावरी समुद्र भी खतरे में आ गया। तो अब भाई इन सब सिचुएशन में सली अपने परिवार के साथ साथ टोनावरी समाज को भी बचा पाएगा या उसे कोई बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। अब कहानी के इस सस्पेंस को जानने के लिए, इस एंडिंग पॉइंट को जानने के लिए आपको फिल्म तो देखनी पड़ेगी। अवतार सीरीज की कुल पांच फिल्म है। कहानी अभी सिर्फ दूसरी फिल्म तक पहुंची है और इंडियन ऑडियंस को तो ये कहानी कुछ अपनी सी भी लग सकती है। भारतीय मूल की अश्रिता कमत का आर्ट डायरेक्शन इसकी बड़ी वजह है। कैमरन ये फिल्म साल 2015 में रिलीज करने वाले थे, लेकिन इस फिल्म का कैनवास इतना बड़ा है कि इसे पर्दे पर पेश करने के लिए सात साल लग गए।
James Cameron ने film Avatar the way of water का एडिटिंग अपने सहयोगी है डेविड ब्रेनर, जॉन रेफुआ और स्टीफन रिफ्किन के साथ मिलकर खुद ही की है। रुसेल कारपेंटर अवतार सीरीज की फिल्म के एक नए सिनेमाटोग्राफर हैं। कैमरून के साथ वह इसके पहले ट्रू लाइज और टाइटैनिक में भी काम कर चुके हैं। फिल्म अवतार के संगीतकार जेम्स होमर की साल 2015 में एक हवाई दुर्घटना में हुई मौत के बाद जेम्स ने उनके स्टूडेंट साइमन फ्रैंकलिन को film Avatar the way of water का संगीत रचने की जिम्मेदारी सौंपी। फ्रैंकलिन ने अपना पूरा संगीत पानी की लहरों और उसकी गहराइयों में मिलने वाली शांति के साथ साथ उसके रौद्र रूप को भी ध्यान में रखते हुए रचा है। वीएफएक्स की बात करें तो इस बार कैमरन हमें जंगल से समंदर की एक ऐसी दुनिया में ले जाते हैं जहां सब कुछ बहुत ज़्यादा खूबसूरत, बहुत ज़्यादा मैजिकल लगने लगता है। फिल्म में जल के भीतर की दुनिया और वहां के जीव जंतुओं को थ्री डी इफेक्ट्स में दिखाना एक बहुत ज़्यादा शानदार विजुअल ट्रीट है। फिल्म में अगर सबसे बड़ी कमी है तो वो है इसका तीन घंटे तेरह मिनट लंबा होना। फर्स्ट पार्ट कैमरन ने किरदारों को डेवलप करने में लगाया है, जो खिंचा हुआ और सुस्त लगता है। आपको शुरुआत कुछ बोरिंग भी लग सकती है, डायरेक्टर आराम से यहाँ पर 15-20 मिनट बचा सकता था। फिल्म का क्लाइमेक्स भी काफी लंबा था, यहाँ भी ऐसा लगता है जैसे फाइटिंग सीक्वेंस पर पकड़ कुछ ढीली हुई है, कहीं ना कहीं वो अननेसेसरी भी लगती है, तो यहाँ भी डायरेक्टर 15 मिनट आराम से बचा सकता था। तो भाई इसी वजह से मैं दूंगा फिल्म को 5 में से 4 स्टार्स। फिल्म के ग्रैंड कैनवास और किसी दूसरी दुनिया में खुद को खो देना, ये बड़ी वजह है फिल्म को देखने की। तो आप पूरी फैमिली के साथ जाइए और मजे लीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। Thank you.
Avatar: The Way of Water.